हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, Bihar STET 2020 expected cut off after re exam answer key. तो री Exam Answer Key आने के बाद Bihar STET 2020 का एक्सपेक्टेड Cut off इसमें बताई गई है। तो दोस्तों, आप जो है पूरे वीडियो को अंत तक देखिए ताकि पूरी अपडेट आपको पता चल सके। दोस्तों, Bihar STET में पास करने के लिए जो जनरल कैंडिडेट हैं उनको 50% मार्क्स लाना होगा। 150 का परीक्षा आपका हुआ था और उसका 50% यानी कि 75 नंबर जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थी को लाना होगा। उसके बाद क्वालिफाई करेंगे। वहीं पे अदर के कैंडिडेट को 45% मार्क्स लाना होगा, यानी कि 150 का 45% दोस्तों देख सकते हैं 67.5 अगर आप नंबर लाएंगे तो आप जो है Bihar STET 2020 क्वालिफाई करेंगे। तो दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं साइंस सेक्शन की Cut off. इसमें सबसे पहले मैं बता रहा हूँ साइंस का है you are. You are में जो बच्चे स्कोर कर रहे हैं 96 से 100 के बीच में बच्चे जो है स्कोर कर रहे हैं। ऐसे 110 भी कर रहे हैं, 105 भी कर रहे हैं, लेकिन वो उनका रेशियो बहुत कम है, 2 से 3% है, ठीक ना। तो जो मैक्सिमम बच्चे जो मार्क्स अचीव कर रहे हैं वो 96 से 100 के बीच में, लेकिन Cut off जो आपकी रहेगी जिस पे आपकी ज्वाइनिंग जो है हो जाएगी वो रहेगी मेल में आपका 93 और फीमेल में 89, जो कि एक्सपेक्टेड है, ये अनुमानित है। आप सभी के आंसर की आने के बाद, मतलब री एग्ज़ाम और 28 जनवरी की जो एग्ज़ाम कंडक्ट हुई थी, तो आंसर की आने के बाद एक्सपेक्टेड Cut off जो है निर्धारित की गई है। उसके बाद ई डब्ल्यू एस की हम बात करें तो ई डब्ल्यू एस में 92 मैक्सिमम बच्चे जो हैं अचीव कर रहे हैं, लेकिन जो आपका फाइनल ज्वाइनिंग का जो Cut off एक्सपेक्टेड जो है 88 और फीमेल के लिए 85। वहीं पे हम बीसी की बात करें तो बीसी कैटेगरी में 92 से 98 स्कोर कर रहे हैं, लेकिन मेल वर्ग में 89 भी आप ला रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं, और 84 जो है महिला के लिए, फीमेल के लिए सेफ जोन है। ईबीसी 90, मेल वर्ग में अगर 80 और अगर आप 82 भी हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं, दिक्कत आपको नहीं होगी। वहीं पे फीमेल में 78। एससी की हम बात करें तो एससी में अधिकांश बच्चे जो हैं 88 टू 90 स्कोर कर रहे हैं, तो बिल्कुल सेफ जोन जो है 77 है। अगर इतना ला रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं, और महिला के लिए 75, 72 तक जा सकती है, एक दो नीचे जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद एसटी की हम बात करें तो एसटी में जो बच्चे स्कोर कर रहे हैं पचासी तक ला रहे हैं, लेकिन आपका जो सेफ जोन है वो है सेवेंटी टू और फीमेल के लिए सिक्सटी नाइन, ये मेल के लिए है और ये फीमेल के लिए है, ठीक ना, साइंस ग्रुप में। वहीं पे पीएच की हम बात करें तो पीएच में एट्टी नाइन, एट्टी फाइव से बच्चे शुरू कर रहे हैं, यानी कि अधिकांश बच्चे एट्टी फाइव, एट्टी नाइन तक नंबर ला रहे हैं। लेकिन अगर आप एट्टी थ्री तक हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में है मेल में, और फीमेल में सेवेंटी नाइन और सेवेंटी सेवन तक ये जाएगा, ठीक ना। उसके बाद हम संस्कृत की हम बात करते हैं तो संस्कृत में यू आर का दोस्तों देख सकते हैं। दोस्तों इससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप लोग अपने चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकन उसको भी दबाइए, और आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में से शेयर भी कर दीजिए। संस्कृत की हम देखें तो संस्कृत की बात करें तो दोस्तों देख सकते हैं यू आर में जनरल कैटेगरी में 95 से 99 के बीच में बच्चे जो है स्कोर कर रहे हैं। मेल वर्ग में 95 जो है सेफ जोन है और फीमेल के लिए 88। वहीं पे ई डब्ल्यू एस की बात करें तो ई डब्ल्यू एस में 93 के आसपास बच्चे स्कोर कर रहे हैं, लेकिन सेफ जोन जो है 87 और फीमेल के लिए 85। वहीं पे हम बीसी की बात करें तो बीसी में 88 से 89 के बीच में बच्चे जो है स्कोर कर रहे हैं, लेकिन मेल वर्ग में सेफ जोन जो है 85 और फीमेल में 79। ईबीसी की बात करें तो ईबीसी में 83 और 85 स्कोर कर रहे हैं बच्चे, लेकिन सेफ जोन जो आपका है आपका 80 और फीमेल के लिए 78। वहीं पे एससी की बात करें तो एससी में दोस्तों देख सकते हैं 80 टू 83 तक बच्चे जो है स्कोर कर रहे हैं, लेकिन सेफ जोन जो आपका है सेवेंटी सेवन और फीमेल के लिए सेवेंटी, सेवेंटी टू तक जा सकता है, ठीक ना। वहीं पे एसटी की हम बात करें तो एसटी में 79 स्कोर कर रहे हैं बच्चे, 82, 83 तक जा रहे हैं, लेकिन सेफ स्कोर जो आपका है वो है 73 और फीमेल के लिए 69। वहीं पे पीएच की बात करें तो पीएच में 88 और स्कोर कर रहे हैं, लेकिन सेफ जोन जो है 85 और फीमेल के लिए 80। दोस्तों ये सेक्शन छूट गए थे, अभ्यर्थियों के द्वारा बहुत सारे कमेंट किए जा रहे थे कि सर इसका भी Cut off बताइए, तो फाइनली इसका भी Cut off आप लोगों के लिए उपलब्ध करा दिया गया है। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट कर करके बताएं। साथ में दोस्तों अगर आप लोग अपने चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए, बगल में बेल आइकन उसको दबाइए और हो सके तो अपने दोस्तों में से शेयर भी कर दीजिए। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए।